आस्था और पूजा दोनों का नाम आजकल बहुत फ़ेमस हो चुका था। दीनापुर एक छोटा सा गाँव था, जहाँ आजकल इन दोनों बहनों के हाथ के बनाए हुए छोले भटूरे सब लोगों को बहुत पसंद आ रहे थे। लेकिन उनके इस कामयाबी के पीछे उन दोनों की बहुत ही मेहनत और लगन थी। वो जब बहुत छोटी थी, तब उनके माता पिता उन्हें शहर ले गए थे। पिता मजदूरी करते थे, माँ घर संभालती थी। किराए के मकान में रहते थे और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था कि तभी एक दिन उनके पिता महावीर को लकवा हो गया। डॉक्टरों ने जितना हो सके इलाज किया, उसके बाद उन्होंने महावीर को हॉस्पिटल से छुट्टी दे दी। एक दिहाड़ी मजदूर जब बिस्तर पर बैठ गया तो घर के हालात भी बुरी तरह चरमरा गए। जो भगवान की मर्ज़ी, अब उसके आगे किसी का ज़ोर नहीं चलता। आस्था के पिताजी, आप मन छोटा मत करो, थोड़ी हिम्मत करो, देख लेना एक दिन आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे।
मेरी वजह से तुम तीनों परेशान हो जाओगी। इतने बड़े शहर में अब सब कुछ कैसे ठीक हो पाएगा?
सब ठीक हो जाएगा, बस हमारी दोनों बिटिया जरा अपनी बारहवीं कर ले, उसके बाद देख लेना सब ठीक हो जाएगा। आस्था और पूजा दोनों जुड़वा बहनें थी और बारहवीं की परीक्षा दे रही थी। अपने घर के हालातों से वो दोनों भी बहुत ही ज़्यादा चिंता में थी। सोचा था बारहवीं करने के बाद किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। तीन साल ग्रेजुएशन करने के बाद कहीं ना कहीं अच्छी नौकरी लग जाएगी। लेकिन बाबा की तबीयत की वजह से मुझे नहीं लगता कि अब हम लोग किसी कॉलेज में एडमिशन ले पाएँगे। ना ही हमारे पास इतने पैसे हैं। कोई बात नहीं आस्था, हम लोग अपनी ग्रेजुएशन पत्राचार से भी पूरी कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम दोनों को ये सोचना होगा कि घर के हालात कैसे ठीक करें। माँ को तो तुम जानती ही हो, वो बेचारी कभी घर से बाहर नहीं निकली और फिर उन्होंने पढ़ाई भी पांचवी क्लास तक की है। अब तो हम दोनों को ही कुछ सोचना होगा, बस पहले ये पेपर खत्म हो जाए। एक महीने में बोर्ड की परीक्षा खत्म हो गई थी। घर के हालात बद से बदतर हो गए। थोड़ी बहुत जमा पूंजी थी, वही दवाइयों में और घर के खर्चों में खत्म हो गई। आस्था की माँ के चेहरे पर चिंता की लकीरें हर समय देखी जा सकती थी। पूजा, आस्था, तुम्हारे पिताजी की तबीयत अभी संभली हुई नहीं लग रही है और मकान मालिक भी कई दिन से चक्कर लगा रहा है। बड़ी उम्मीदों के साथ शहर में आकर बसे थे कि सब कुछ सही हो जाएगा, लेकिन अब मुझे लगता है कि हम लोगों को गांव वापस चले जाना चाहिए। कम से कम वहां पर छोटा ही सही, पर अपना घर तो है। लेकिन माँ, गांव जाकर भी हम क्या करेंगे? यहाँ पर कोई छोटी मोटी नौकरी देख लेते हैं। हाँ माँ, यहीं पर ही कोई काम देख लेंगे, तू फिक्र मत कर, हम दोनों हैं ना तेरे साथ। मैंने जो कुछ भी कहा है बहुत सोच समझ कर कहा है। तीन महीने का किराया देना है। नहीं बेटा, हम लोग गांव जा रहे हैं बस।
आस्था और पूजा इसके बिल्कुल खिलाफ थे, लेकिन माँ के आगे किसी की नहीं चली और वो लोग सारा सामान समेट कर गाँव वापस आ गए। अब बताओ माँ, हम लोग गाँव तो आ गए, लेकिन क्या काम करें? मैं तुम दोनों को यहाँ काम करने के लिए लेकर नहीं आई हूँ। मैं तो बस इतना जानती हूँ कि मुझे खेती बाड़ी का काम आता है, वही कर लूँगी। वाह वाह वाह, माँ तुमने तो कमाल ही कर दिया। शहर से गाँव आई हो खेती बाड़ी करने के लिए, और वो भी किसी और के खेतों में। जाओ माँ, अब हमें कुछ सोचने दो। दोनों बहनें सर से सर मिलाए बैठी हुई कुछ सोच रही थी। वो चाहती थी कि वो कुछ ऐसा काम करे जो गाँव में बिल्कुल नया हो। बहुत सोचने के बाद दोनों बहनों ने छोले भटूरे बेचने का सोचा। मैंने देखा है गाँव में समोसे की दुकान के अलावा और कोई दुकान नहीं है। हम लोग यहाँ पर अगर छोले भटूरे बनाकर बेचेंगे तो मुझे लगता है ये काम चल पड़ेगा। मुझे भी यही लगता है। देखो तुम छोले अच्छे बनाती हो और भटूरे मुझे आते हैं, तो इसलिए हम दोनों मिलकर यही काम शुरू करेंगे। और माँ कुछ भी कहे, उन्हें खेतों में जाकर काम नहीं करने देंगे। जो करना है अब हम दोनों बहनें खुद कर लेंगी।
सोचा था तुम दोनों को पढ़ा लिखा कर काबिल इंसान बनाऊँगा, लेकिन मेरी बीमारी ने सारे घर का निज़ाम ही बिगाड़ दिया। सोचा तो तुम दोनों ने बहुत अच्छा है बिटिया, लेकिन तुम्हारी पढ़ाई का हर्जाना भी हो रहा है।
पिताजी आप परेशान मत होइए, अब हम लोग यही काम करेंगे। कामयाब इंसान पढ़ा लिखा हो या ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सबसे जरूरी जिंदगी का बस यही सबक होता है कि इंसान कामयाब हो जाए।
बड़ी हो गई हो तुम दोनों, बड़ी बड़ी बातें भी करने लगी हो। जो तुम्हें ठीक लगे कर लो।
आस्था और पूजा ने पूरी तरह मन बना लिया कि वो अब छोले भटूरे बेचने का काम करेंगी। लेकिन उनकी सबसे बड़ी दिक्कत जो थी वो अभी ये थी कि उनके पास सामान खरीदने के लिए इतने पैसे नहीं थे। छोले भटूरे बेचने के लिए उन्हें एक कढ़ाई, गैस, सामान और यहाँ तक कि वो कहाँ लगाएँगे, इन सब की समस्या थी। तुम दोनों से कुछ नहीं छुपा। जो पैसे थे वो मैं वहां शहर में घर का किराया देकर आ गई हूँ। ले देकर मेरे हाथ में ये छोटी सी अंगूठी पड़ी है। अगर तुम दोनों ने सोच लिया है तो ये मैं तुम्हें दे देती हूँ। तुम इसे बेचकर नया काम शुरू करो। दोनों बहनों के लिए ये मुश्किल की घड़ी थी, लेकिन कहीं ना कहीं से तो शुरुआत करनी ही थी। दोनों बहनें माँ के साथ सुनार की दुकान पर जाती हैं और वो अंगूठी बेच देती हैं और उनसे मिले पैसों से वो सारा सामान खरीद कर घर ले आती हैं। बर्तनों का पूजन करने के बाद वो बहनें जगह की तलाश में निकलती हैं और आखिर में उन्हें एक अच्छी जगह मिल जाती है। वो गांव में बस अड्डे के पास अपनी दुकान लगाने की सोचती है। चल बहन पूजा, भगवान का नाम लेकर अपना काम शुरू करते हैं। भगवान ने चाहा तो जल्द ही कुछ अच्छा परिणाम हमें देखने को मिलेगा।
जहाँ कोशिश की जाए वहाँ कामयाबी ज़रूर मिलती है, मेरी टीचर कहा करती थी। अगर आप हर वक्त पॉजिटिव रहते हैं तो उससे सारे काम आपके अनुसार होना शुरू हो जाते हैं। अगले दिन सुबह से उन लोगों को काम शुरू करना था। रात को ही उन्होंने पूरी तैयारी कर ली। छोले भिगो कर रख दिया और आटा लगा कर रख दिया। सुबह सुबह दोनों बहनों ने घर से ही काफ़ी सारी तैयारी की और सारा सामान रेहड़ी पर लगाकर गाँव के बस अड्डे पर पहुँच गई। बीस रुपए में गर्मा गर्म छोले भटूरे। छोले भटूरे गाँव वालों ने नाम बहुत सुना था, लेकिन छोटे गाँव के होने के कारण वहाँ के लोग जब कभी शहर जाया करते थे, तब खाया करते थे। अब गाँव के ही बस अड्डे पर बीस रुपए के गर्मा गर्म छोले भटूरे। लोगों का ध्यान बरबस ही चला गया और वो भी लड़कियों के द्वारा बनाए गए। छोले भटूरे आज तक इस काम पर सिर्फ़ और सिर्फ़ आदमियों का अधिकार रहा था। आस्था और पूजा ने अपना काम पूरी लगन के साथ शुरू किया। बस का इंतज़ार करने वाले लोगों और बस से उतरने वाले लोगों ने जब वहाँ पर छोले भटूरे की दुकान देखी तो वहाँ भीड़ लगनी शुरू हो गई। आस्था गर्मा गर्म छोले प्लेट में डालती और पूजा फटाफट गरम गरम भटूरे उतारती। साथ में अचार, प्याज, चटनी, लाजवाब स्वाद। जरा दो प्लेट छोले भटूरे तो देना। अभी लो, यही खाने हैं या पैक करना है? अच्छा तो क्या तुम पैक भी करती हो? तो फिर एक काम करो, दो प्लेट खाने के लिए दे दो और दो प्लेट पैक कर दो। आस्था फटाफट दो प्लेट खाने के लिए लगाती है और दो प्लेट पैक कर देती है। उस औरत ने जैसे ही छोले भटूरे खाए, खुश हो गई। मुझे छोले भटूरे बहुत पसंद है, लेकिन गाँव में पहली बार छोले भटूरे खा रही हूँ। जब भी शहर सामान लेने जाती थी, तभी छोले भटूरे खाती थी। बहुत ही लाजवाब और मस्त बने हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर आना और लोगों को भी बताना कि यहाँ छोले भटूरे कैसे हैं। हाँ हाँ क्यों नहीं? अब तो मैं यहीं आया करूँगी। तभी वहाँ पर एक आदमी अपनी फैमिली के साथ बस से उतरता है। बच्चे छोले भटूरे छोले भटूरे चिल्लाने लगते हैं।
अरे वाह, चार महीने बाद गाँव वापस आया हूँ। बड़ी तरक्की कर ली गाँव ने। यहाँ पर भी छोले भटूरे की दुकान। चलो बच्चों, अगर तुम कह ही रहे हो तो मैं भी तुम्हारे साथ छोले भटूरे खा ही लेता हूँ। अरे जरा तीन प्लेट छोले भटूरे लगा दो।
अभी लीजिए गर्मा गर्म छोले भटूरे प्लेट में रखकर आस्था उन लोगों को खाने के लिए देती है और छोले भटूरे खाते खाते दोनों बच्चे एक दूसरे के साथ मस्ती करने लगते हैं।
पापा पापा, दीदी ने तो कितने स्वादिष्ट छोले भटूरे बनाए हैं। अब तो मेरी छुट्टियाँ यहाँ अच्छे से जाएँगी। मैं तो रोज यहीं पर छोले भटूरे खाने आया करूँगा। चलो भाई, ये भी सही रहा, वरना तुम दोनों ने तो मेरा सर ही खा लिया था कि गाँव में कुछ खाने के लिए नहीं मिलता। ठीक है, रोज आ जाना।
अपने पिता के मुँह से ये सुनकर दोनों बच्चे खुश हो जाते हैं और छोले भटूरे खाकर प्लेट वहीं साइड में रख देते हैं और आस्था से कहते हैं कि दीदी, छोले भटूरे बहुत ही लाजवाब बने थे। पूजा और आस्था दोनों ही खुश हो जाती हैं।
रोज छोले भटूरे बनाते बनाते उनके छोले भटूरे में बहुत ही प्रोग्रेस हो गई थी। अब उन्हें किसी चीज से डर भी नहीं लगता था। वो फटाफट छोले भटूरे तैयार करती और बेचती। धीरे धीरे आसपास के गांव के लोगों में भी छोले भटूरे बहुत फेमस हो गए। अब तो लोग बसों से आने जाने का इंतजार किए बिना भी गांव के लोग आस्था और पूजा की दुकान पर आते और छोले भटूरे खाते और देखते ही देखते एक साल बीत जाता है। आस्था और पूजा दोनों अपने काम से बहुत खुश थे। यहाँ तक कि अब उन्होंने अपने पिताजी का इलाज कराने की भी सोच ली।
अरे बेटा, इतनी मेहनत और लगन से काम करती हो, कहाँ मेरी बीमारी पर पैसा खर्च कर रही हो?
अगर हमें कुछ हो जाता तब आप भी तो हमारा ख्याल रखते ना। बस हमें भी अपना ख्याल रखने दो पापा। हमारे साथ हॉस्पिटल चलोगे और अपना इलाज शुरू करोगे। जब हम लोग शहर से गांव आए थे तब एक बार मुझे भी लगा था कि मेरा फैसला गलत हो गया है। हम लोग वहीं रहते और तुम दोनों कहीं नौकरी पकड़ लेती, लेकिन आज तुम दोनों को इतनी मेहनत और लगन से काम करते हुए देखकर मेरा सिर गर्व से ऊंचा हो जाता है। तुम तो बेटों से भी बढ़कर निकली। भगवान तुम्हें बहुत कामयाबी दे। आस्था और पूजा सुबह सात बजे से लेकर शाम के पांच बजे तक लगातार काम करती। दोनों बहनें जहां पर जाती, सब लोग अब उन्हें छोले भटूरे बनाने वाली लड़कियों के नाम से जानते। गांव की लड़कियां भी अब बेधड़क होकर वहां खड़े होकर छोले भटूरे खाती थी, क्योंकि छोले भटूरे बेचने वाली खुद भी लड़कियां थी।
कोमल और प्रियंका दोनों बहनें अपने माता पिता के चले जाने के बाद बिल्कुल अकेली थीं। उनकी माता का निधन जब वह काफ़ी छोटी थीं तभी हो गया था और अब उनके बाबा भी बीमारी के चलते गुजर गए। दोनों अनाथ बहनें कुछ दिन तक घर में रखे हुए राशन पर ही गुजारा करती रहीं। प्रियंका 18 साल की और कोमल 16 साल की थी। प्रियंका को अपनी और अपनी बहन की बहुत चिंता सता रही थी। कोमल, बाबा हमें छोड़कर चले गए, अब हम कैसे अपना गुजारा करेंगे? ओह, मैं तो यही सोच सोच के रोने लगती हूँ। दीदी, हमें कुछ तो करना पड़ेगा ना, वरना हम भूखे मर जाएंगे। हाँ मेरी बहन, हमें काम तो ढूंढना ही पड़ेगा। मैं कल ही सुरेंद्र चाचा के पास जाकर बोलती हूँ कि हमें वह कहीं काम दिला दें। सुरेंद्र उनके पड़ोस में ही रहता था और प्रियंका के पिताजी का अच्छा दोस्त भी था। प्रियंका के पिताजी के चले जाने के बाद कुछ दिन सुरेंद्र का परिवार ही उन दोनों का ख्याल रखता था। पर सुरेंद्र की पत्नी अच्छे स्वभाव की औरत नहीं थी। वह सुरेंद्र को और मदद करने से मना कर देती हैं। एक दिन प्रियंका कोमल के साथ सुरेंद्र के घर जाती है।
चाचा, पिताजी के चले जाने के बाद हमें समझ ही नहीं आ रहा है कि हम काम क्या करें और काम नहीं करेंगे तो हम लोग खाएँगे क्या? हम तो पिताजी की तरह मजदूरी भी नहीं कर सकते चाचा।
हम्म मेरा जानकार है, वो गोलगप्पे बनाकर बेचता है। उन्हें गोलगप्पे बनाने के लिए किसी की ज़रूरत है। पर तुम लोगों को तो गोलगप्पे बनाने भी नहीं आते होंगे ना? मैं देखता हूँ। मैं उससे कहूँगा कि पहले वो तुम्हें बनाना सिखा दे। बेटा, एक दो दिन इंतज़ार करो। कुछ भी होता है तो मैं तुम दोनों को बताऊँगा।
सुरेंद्र फिर अपने जानकार के पास जाता है और प्रियंका और कोमल के लिए बात करता है।
अरे अरे सुरेंद्र भैया, मुझे तो किसी ऐसे आदमी की ज़रूरत थी जो परफेक्ट तरीके से गोलगप्पे बना सके। ऐसा है ना कि पूरा दिन गोलगप्पे बनाने के बाद रात को मार्केट में जाने की हिम्मत नहीं रहती। फिर भी चलो, अगर तुम कह रहे हो कि लड़कियाँ मेहनती हैं तो एक बार भेज देना। अगर वो जल्दी गोलगप्पे बनाना सीख जाएँ तो उनके लिए भी अच्छा होगा।
सुरेंद्र वहाँ से सीधा प्रियंका और कोमल के पास आता है और अगले दिन तैयार रहने को बोलता है। अगले दिन प्रियंका और कोमल अपने चाचा सुरेंद्र के साथ उनके जानकार के पास जाते हैं, जिनका नाम मोहन है।
देखो सुरेंद्र भैया, मैं इनको काम तो सिखा दूँगा, पर मैं पैसे ज़्यादा नहीं दे पाऊँगा। हाँ, एक टाइम का खाना मैं दे दूँगा।
सुरेंद्र प्रियंका और कोमल की तरफ़ देखता है। आ, कोई बात नहीं चाचा, आप हमें काम सिखा दो। मैं बहुत जल्दी काम सीख जाती हूँ और आपको कोई शिकायत भी नहीं होने दूँगी चाचा। फिर वह दोनों बहनें वहाँ से सुरेंद्र के साथ घर चली आती हैं और रास्ते में,
अरे प्रियंका, बेटा मैं तेरे लिए कहीं और बात कर लेता हूँ। तूने उसको हाँ क्यों बोला? भला ये क्या बात हुई कि वो ज़्यादा पैसे नहीं दे सकता? अरे जब मैं तुम दोनों को वहाँ काम के लिए लगवा रहा हूँ तो पैसों के लिए ही तो तुम जाओगी ना। भला कौन किसी को फ्री में काम करके देगा? आजकल के लोग भी बड़े मौका परस्त होते हैं, किसी की मेहनत नहीं देखते।
आप परेशान मत हो ज़्यादा और गुस्सा भी मत करो चाचा, मैं जल्दी ही गोलगप्पे बनाना सीख लूँगी और फिर देख लेना वह काम के बाद हमें पैसे दे ही देंगे। हाँ हाँ दीदी, पानी पूरी बनाना कौन सा मुश्किल होगा, हम रोटियाँ भी तो बनाती ही हैं ना। बस ये सोच लो कि छोटी छोटी रोटियाँ बनानी पड़ेंगी। नहीं नहीं कोमल, ऐसा नहीं होता।
रोटियों में और गोलगप्पों में बहुत फ़र्क होता है। गोलगप्पे बनाना एक कला है। अगर ये इतना ही आसान होता तो हर दूसरा आदमी गोलगप्पे न बना रहा होता।
मुझे पता है तुम दोनों बहुत समझदार हो। और घबराना मत, कोई भी बात हुई तो मुझे बताना। कोई अकेला मोहन ही नहीं है जो तुम्हें काम देगा।
फिर सुरेंद्र अपने घर चला जाता है और प्रियंका कोमल अपने घर आ जाती हैं। दीदी, मुझे अभी एक आइडिया आया है, अगर तुम गुस्सा न करो तो मैं बताऊँ। हाँ हाँ कोमल, जल्दी बताओ। दीदी, हम दोनों बहुत से अच्छे गोलगप्पे बनाना सीखेंगे और उसका पानी भी, और कुछ टाइम बाद हम अपने गोलगप्पे की रेड़ी खुद लगाएँगे और जो भी पैसे हम कमाएँगे ना, वो पैसे तो हमारे ही होंगे। <laughs> हाँ हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा तुम्हारा आइडिया। मुझे लग रहा है कि मेरी बहन बहुत समझदार है। सच कहूँ तो मेरे मन में भी यही ख्याल आ रहा था, पर मुझसे वादा करो कोमल, यह बात किसी और को नहीं पता चलनी चाहिए, वरना तो मोहन चाचा हमें गोलगप्पे बनाना सिखाएँगे ही नहीं। और अगर सुरेंद्र चाचा की पत्नी को पता चल गया तो वह मोहन चाचा को बता देगी। इसलिए मुझसे वादा करो कि यह बात सिर्फ हम दोनों बहनों के ही बीच में रहेगी। अरे हाँ हाँ दीदी, पक्का वादा। अगले दिन दोनों बहनें मोहन के यहाँ पहुँच जाती हैं। मोहन सबसे पहले उन्हें गोलगप्पे का आटा लगाना सिखाता है।
ये देखो, इस तरह हम लोग सूजी के गोलगप्पे बनाते हैं। सूजी के गोलगप्पे बनाते वक्त हमेशा ध्यान रखना कि तुमने इसमें तेल की इतनी मात्रा डालनी है कि सूजी अच्छे से भीग जाए।
<gasps> इतना तेल! तभी सूजी के गोलगप्पे महँगे होते हैं, है ना चाचा जी?
अब देखो, मुझे ज़्यादा बातें करना पसंद नहीं है। जितना काम सिखा रहा हूँ उतना ही सीखो।
प्रियंका आंखों से इशारा कर कोमल को चुप होने के लिए बोलती है। फिर दोनों बहनें सूजी के गोलगप्पे बनाने के लिए आटा लगाना सीखती हैं और थोड़ी ही देर में मोहन उन्हें सिखाता है कि कैसे लोइयां बनाकर कैसे इनको तलना है। प्रियंका और कोमल जब अपने हाथ से बेलकर गोलगप्पे कढ़ाई में डालती हैं तो वह फूल कर ऊपर आते हैं और दोनों बहुत खुश हो जाती हैं। अरे अरे दीदी, देखो ना, हमारे तो सारे गोलगप्पे फूल रहे हैं। मोहन फिर लाल लाल आंखों से दोनों को घूरता है वह दोनों आंखें देखकर डर जाती हैं और फिर चुप्पी लगाकर गोलगप्पे तलने लगती हैं। इस तरह लगातार एक महीने तक दोनों बहनें मोहन के पास गोलगप्पे बनाती हैं और एक टाइम का खाना खाती हैं और घर आ जाती हैं। महीना खत्म होने पर मोहन उनके हाथ पर सौ सौ रुपए रखता है। अरे चाचा जी, यह तो सिर्फ सौ रुपए हैं।
देखो लड़कियों, इस बारे में पहले ही बात हो गई थी कि मैं तुम लोगों को पैसे कम दूंगा।
अरे पर चाचा इतने कम दोगे, ये थोड़े ही बोला था। अरे हम सुबह से शाम तक यहाँ बैठकर गोलगप्पे बनाती हैं और आप हमारे हाथ तो सिर्फ सौ ही रुपए रख रहे हैं। अरे कम से कम हम दोनों बहनों को एक एक हजार तो दे दो। यह सुनकर मोहन जोर जोर से हंसने लगता है।
<laughs> क्या कहा? क्या कहा तुमने? हजार रुपए? कभी हजार रुपए देखे भी हैं?
हाँ चाचा, सही ही बोल रहे हो, हजार रुपए नहीं देखे, लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि देख नहीं सकते। ये पकड़ो अपने सौ रुपए और पूरे दिन में कोई आपके लिए इतने गोलगप्पे बना दे तो रख लो। और वह प्रियंका के हाथ के सौ रुपए भी मोहन के हाथ पर रख देती है और गुस्से में वहां से प्रियंका का हाथ पकड़कर चली आती है। अरे पगली, यह क्या किया तूने? अरे अब हमारा क्या होगा? हमारे पास तो पैसे भी नहीं हैं और जो एक टाइम का खाना मिलता था वो भी गया। सौ रुपए? दीदी बस सिर्फ सौ रुपए दे रहा था हमें, बस बहुत हुआ। अरे हम अपने गोलगप्पे खुद बनाकर खुद बेच लेंगे। आ हा हा, और गोलगप्पे बनाने के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? प्रियंका और कोमल जाकर सुरेंद्र को सारी बातें बता देती हैं।
लालच की भी हद होती है। भला कोई सौ रुपए भी देता है? तुम ठीक कह रही हो, तुम लोगों ने गोलगप्पे बनाने तो सीख लिए। लो, मेरे से डेढ़ हजार रुपए लो और जाकर अपना गोलगप्पे का काम शुरू करो। और अपनी चाची को मत बताना कि मैंने तुम्हें पैसे दिए हैं। या एक काम करो, चलो मेरे साथ राशन की दुकान पर चलो, मैं तुम लोगों को जो सामान चाहिए वो दिलवा देता हूं। बड़ा आया मोहन, भला सौ रुपए? बच्चों की मेहनत नहीं दिखी उसे।
और फिर सुरेंद्र उन्हें दुकान पर लेकर जाता है और गोलगप्पे बनाने का सारा सामान दिलवाता है। प्रियंका और कोमल घर आकर गोलगप्पे बनाती हैं और फिर प्रियंका एक बड़ा सा घड़ा लेकर उसे मांज धोकर उसके अंदर गोलगप्पे का पानी बनाती है। फिर कोमल भाग कर जाती है और चाचा को बुला लाती है।
अरे इतनी जल्दी क्या मचा रखी है?
जल्दी बता, क्या हुआ? क्या क्या तुमसे काम नहीं हो पाया?
अरे नहीं नहीं चाचा, नहीं, वह बात नहीं है। बात यह है कि हमने गोलगप्पे बना लिए हैं और पानी भी। आप बस एक बार खाकर ये बताओ ना कि कैसे बने हैं। फिर प्रियंका सुरेंद्र को गोलगप्पे बनाकर देती है। चार गोलगप्पे खाने के बाद।
अरे वाह वाह, मज़ा आ गया। ये तो बहुत ही स्वादिष्ट बने। उस मोहन के गोलगप्पे से भी काफ़ी अच्छे। अब प्रियंका, थोड़ा सा नमक कम है। नमक कर दे पानी के अंदर। बाकी हर चीज़ बहुत बढ़िया है, कमाल। तुम लोग एक काम करो, ये बाज़ार के नुक्कड़ पर जो जगह खाली है, वहाँ जाकर गोलगप्पे बेचना। वहाँ हर तरफ़ के लोग आते हैं।
फिर प्रियंका पानी का घड़ा अपने सर पर रखकर और कोमल बहुत सारे गोलगप्पे और उनको रखने के लिए एक बड़ा सा स्टूल लेकर आती है और वहाँ नुक्कड़ पर वह गोलगप्पे लगाकर आवाज़ देने लगती हैं। गोलगप्पे गोलगप्पे, खट्टे मीठे पानी के साथ बढ़िया गोलगप्पे। सूजी वाले दस रुपए के छह, आटे वाले दस रुपए के आठ, गोलगप्पे गोलगप्पे। नुक्कड़ पर उस कोने पर खड़े होकर जब दोनों बहनें आवाज़ लगाती हैं तो लोगों का ध्यान उनकी तरफ़ चला जाता है। लड़कियों को गोलगप्पे बेचते देख कुछ लोग हँसते हैं और कुछ लोग उनके पास आकर गोलगप्पे खाने लगते हैं। लोगों को उनके गोलगप्पे और पानी बहुत ही पसंद आता है और देखते ही देखते उनके पास बच्चे और औरतें काफ़ी मात्रा में आने लगते हैं। अब दोनों बहनें मिलकर बहुत मेहनत से गोलगप्पे बनाती हैं और अब वह कई तरह का पानी भी बनाने लगी हैं। कोमल, अब हमारा काम अच्छा चल रहा है। क्यों ना हम एक बड़ा सा ठेला खरीद लें? अरे मेरे तीन चक्कर लग जाते हैं यहाँ से पानी ले जाते हुए। और फिर डर भी लगा रहता है कि कहीं ठोकर लगी और मटका फूट गया। हाँ दीदी, बिल्कुल ठीक कह रही हो। अरे ये बिल्कुल ठीक रहेगा। क्यों ना हम लोग कबाड़ बाज़ार में जाकर देखें? वहाँ हमें कोई ठीक ठाक हालत में ठेला मिल ही जाएगा और हम वही खरीद लेंगे। फिर दोनों बहनें दूसरे गाँव में एक कबाड़ी के पास जाती हैं और वहाँ पर से एक ठेला पसंद कर लेती हैं और आते वक्त वह एक पेंट भी खरीद लाती हैं। फिर दोनों बहनें अपने हाथों से अपने ठेले को सुंदर सा सजाती हैं और अगले दिन वह अपने ठेले पर सारा सामान रखकर नुक्कड़ पर बेचने जाती हैं।
और एक दो साल की मेहनत के बाद दोनों बहनों का गोलगप्पों का काम अच्छा चल पड़ता है। फिर प्रियंका कोमल की छूटी हुई पढ़ाई को भी शुरू करवा देती है। इस तरह दोनों अनाथ बहनें गोलगप्पे बेचकर अपने जीवन को सफल बना लेती हैं।